बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to intensive study. आज के लेक्चर में हम current affairs करेंगे October second वीक के। हम नेशनल और international तमाम अहम अफेयर्स को डिस्कस करेंगे। आज के लेक्चर में हम जो भी लर्न करेंगे इसकी PDF FILE आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। वीडियो को एंड तक देखें। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। लेक्चर शुरू करते हैं।
Swedish artist Lars Vilks, who drew sacrilegious sketch, died in a car crash on which date? He was died on October 3, 2021. Swedish artist Lars Vilks, who had lived under police protection since making a derogatory sketch in 2007, died in a car crash along with two bodyguards on October 3, 2021. He was 75. Vilks and two plainclothes police officers were killed in a head-on crash with a truck on Sunday afternoon, said the police chief for southern Sweden. All three died on the spot. The 45-year-old truck driver was flown to a hospital with serious injuries. Fumio Kishida is the new Prime Minister of which country? Fumio Kishida किस कंट्री के न्यू प्राइम मिनिस्टर हैं? करेक्ट आंसर है जापान। फूमियो किशिदा जापान के करंट प्राइम मिनिस्टर हैं, जो कि 4 अक्टूबर 2021 से ये ओहदा संभाल रहे हैं। ये डेमोक्रेटिक लिबरल पार्टी के प्रेसिडेंट भी रहे हैं उनतीस सितंबर 2021 से, और फूमियो किशिदा से पहले योशिहाइड सुगा प्राइम मिनिस्टर थे जापान के।
The next one is recently US Deputy Secretary of State visits to Pakistan named. Recently US Deputy Secretary जिन्होंने Pakistan विजिट किया उनका क्या नाम है? उनका नाम है वेंडे शर्मन। वेंडे शर्मन जो कि करंट यूएस डिप्टी सेक्रेटरी हैं, उन्होंने 7 और 8 अक्टूबर को Pakistan विज़िट किया और इस विज़िट करने का मकसद था यूनाइटेड स्टेट्स और Pakistan का बढ़ता हुआ जो चैज़म है उसके बारे में डिस्कशन की जा सके, जो कि अफ़गान इश्यूज़ की वजह से है। शर्मन ने Pakistan आने से पहले 6 और 7 अक्टूबर को इंडिया विज़िट किया और ये first high level official visit है under President Joe Biden. The 2021 Nobel Peace Prize was announced by the Norwegian Nobel Committee in Oslo on which date? On 8th of October 2021. 8 अक्टूबर 2021 को नोबेल पीस प्राइज़ की अनाउंसमेंट की गई थी नॉर्वेजियन नोबेल कमेटी की तरफ से ओस्लो में। The 2021 Nobel Peace Prize was announced by the Norwegian Nobel Committee in Oslo on 8th of October 2021. The award ceremony is scheduled to take place in Oslo on 10th December 2021. Nominations closed on 31st January 2021.
Seventh G twenty Parliamentary Speakers Summit to be held in which country? Italy. G20 Parliamentary Speakers Summit or P20, which begins Thursday, October 7th in Rome, Italy, for important presentations on coordinating international coronavirus response efforts, national security issues, and united action on climate. The Nobel Prize in Literature 2021 was awarded to literature में नोबेल प्राइज़ 2021 में किसको दिया गया? अब्दुल रज़ाक गुरना। अब्दुल रज़ाक गुरना जिनका ताल्लुक है अफ्रीकन कंट्री से। ये पैदा हुए थे ज़ैंज़ीबर तंजानिया में 1948 में, लेकिन ये अभी ब्रिटेन में रहते हैं। ये पहले ऐसे अफ्रीकन हैं जिनको नोबेल प्राइज़ से नवाजा नवाजा गया और ये मोस्ट प्रेस्टिजियस कंसीडर किए जाते हैं वर्ल्ड लिटरेचर में। The Nobel Prize for Chemistry 2021 has been awarded for developing a new way for building molecules known as Nobel Prize for Chemistry 2021 से नवाजा गया है उन लोगों को जिन्होंने न्यू वे बताया है मॉलिक्यूल्स को बिल्ड करने का। उस वे को क्या कहते हैं? Asymmetric organocatalysis. Nobel Prize 2021 chemistry में नवाजा गया है बेंजामिन लिस्ट और डेविड मैकमिलन को। मैकमिलन और बेंजामिन ने एक नया रास्ता बताया है मॉलिक्यूल्स को डेवलप करने का, जिसको कहा जाता है एसिमेट्रिक ऑर्गेनोकैटालिसिस। लास्ट ईयर ये इस अवार्ड से नवाजा गया था मैनुअल चारपेंटियर फ्रांस से जो बिलोंग करते थे और जेनिफर जो कि यूनाइटेड स्टेट्स से बिलोंग करते थे। उन्होंने जीन एडिटिंग को डेवलप करने का टूल बताया था जो कि डीएनए को ऑल्टर करने का भी ज़रिया है।
Balochistan have hit by dash magnitude earthquake on seventh October 2021. सात अक्टूबर 2021 को आने वाला ज़लज़ले का मैग्नीट्यूड क्या था? 5.9। सात अक्टूबर 2021 को सुबह के वक्त जो ज़लज़ला आया बलोचिस्तान में, उसका मैग्नीट्यूड था 5.9। इसमें 15 लोग मारे गए और 150 से ज़्यादा लोग इंजर्ड हुए। एक बहुत अहम क्वेश्चन है जिसके बारे में अक्सर पूछा जाता है कि एक तारीख़ी ज़लज़ला आया था क्वेटा में, वो किस डेट पे आया था और किस ईयर में आया था? वो आया था 8 अक्टूबर 2005 में। Ijaz Ahmed, the tallest man in Pakistan with 8 feet and 2 inches height, died on 7th October 2021. He was from. Ijaz Ahmed जो कि Pakistan का लंबा तरीन शख्स था, उसकी हाइट 8 फीट और 2 इंच थी। वो 7 अक्टूबर 2021 को वफ़ात पा गए और इनका ताल्लुक़ कहाँ से था? उनका ताल्लुक़ था दरिया खान बखर से। Ijaz Ahmed, one of the tallest men in Pakistan with 8 feet and 2 inches height, died in Darya Khan area in Bhakkar district on October 7, 2021. He was 42.
Which country has recently announced a multi-billion euro defense deal with France? किस कंट्री ने recently multi billion euro defence deal की है फ्रांस के साथ? करेक्ट ऑप्शन है Greece. France and Greece announced a multi-billion euro defense deal, which includes the decision of Greece to buy three French warships. Greece will boost its defense capacities in the eastern Mediterranean amid tensions with Turkey. President Emmanuel Macron and Greek Prime Minister Kyriakos announced a defense and security strategic partnership in Paris. Greece has already bought 18 French Rafale fighter jets. Naseem al-Bahr XIII is a military exercise conducted between which countries? Pakistan and Saudi Arabia. Demonstrating joint combat readiness, the navies and air forces of Pakistan and Saudi Arabia showed an impressive display of their firepower in the northern Arabian Sea on October 7, 2021. During exercise Naseem al-Bahr XIII, Chief of the Naval Staff Admiral Muhammad Amjad Khan Niazi and the Commander of Royal Saudi Naval Forces, Vice Admiral Fahad bin Abdullah, witnessed live weapons firing by various naval and air units of the two countries out at the sea. Name of the Pakistani who was recently honored with the Japanese Imperial Decoration, the Order of the Rising Sun. उस पाकिस्तानी का नाम बताएं जिसको रिसेंटली जापानीज इंपीरियल डेकोरेशन से नवाजा गया और ये राइजिंग सन के ऑर्डर पे था। उनका नाम है सैयद फ़िरोज़ आलम शाह। सैयद फ़िरोज़ आलम शाह जो कि फाउंडिंग डायरेक्टर हैं पाकिस्तान जापान बिजनेस फोरम के और उनका कंट्रीब्यूशन है दोनों कंट्रीज़ की इकनॉमिक और कल्चरल रिलेशंस में। उनको जापानीज़ इंपीरियल डेकोरेशन से नवाजा गया। ये सेरेमनी हुई इस्लामाबाद में, जिसमें जापानीज़ एम्बेसडर पाकिस्तान की तरफ मटसूडा उन्होंने भी हिस्सा लिया और सैयद फ़िरोज़ आलम शाह का ताल्लुक बलोचिस्तान से है। Ponte di Ferro which has collapsed recently is situated in which country? Ponte di Ferro जो कि एक आयरन ब्रिज है किस कंट्री में वाक़ है? इटली में। पोंटे दी फेरो जिसको पोंटे डेल इंडस्ट्रिया भी कहा जाता है, ये वाक़ है रोम इटली में और ये मुकम्मल तौर पे डैमेज हो गया है रिसेंटली। ये ब्रिज बनाया गया था अठारह में। मोस्टली ब्रिज होते हैं स्टोन के, लेकिन कुछ ब्रिजेस होते हैं आयरन के। ये ब्रिज भी आयरन का था। The Nobel Prize in Psychology or Medicine 2021 was awarded to 2021 में साइकोलॉजी और मेडिसिन में नोबेल प्राइज़ से किसको नवाजा गया? डेविड यूलिस और आर्डम पेटापोटियन, यानी both B and C are correct answer. The Nobel Prize in Psychology or Medicine was awarded jointly on Monday, October 4, 2021 to David Julius and Ardem Patapoutian for their discoveries of receptors for temperature and touch.
The pair made breakthrough discoveries that launched intense research activities that in turn led to a rapid increase in our understanding of how our nervous system senses heat, cold and mechanical stimuli. Doctor Julius professor हैं साइकोलॉजी साइकोलॉजी के प्रोफेसर हैं University of California San Francisco में, जबकि डॉक्टर पैटापोटियन जो है मॉलिक्यूलर बायोलॉजिस्ट हैं और न्यूरो साइंटिस्ट हैं Scripps Research in La Jolla Calif. World Health Organization approves first anti malaria vaccine named. W H O ने फर्स्ट एंटी मलेरिया वैक्सीन जिसको अप्रूव किया है उसका क्या नाम है? R T S S. World Health Organization एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है यूनाइटेड नेशंस की, जो कि रिस्पॉन्सिबल है International हेल्थ की। ये बनाई ये बनाई गई थी सात अप्रैल 1948 में, जिसका हेडक्वार्टर स्विट्ज़रलैंड जिनेवा में है। World Trade Organization estimates global merchandise trade volume growth at dash in 2021, 10.8%. The World Trade Organization on Monday upgraded its forecast for global merchandise trade volume to an increase of 10.8% in 2021 from the 8% increase projected in March this year on the back of the last year's slump, which, which bottomed out in the second quarter of 2020. The first one is, according to Pandora Papers, Pakistanis are the dash largest buyers of property in London. Pandora Papers के अकॉर्डिंग पाकिस्तानी कितने बड़े बायर हैं लंदन में प्रॉपर्टी के? ऑप्शंस हैं थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ और six. The correct answer is fifth. Pakistani पांचवें बड़े बायर हैं लंदन में प्रॉपर्टी के। पेंडोरा पेपर्स बेसिकली उन लोगों के नामों की फहरिस्त है जिन लोगों ने लंदन में प्रॉपर्टी ख़रीदी और या कह सकते हैं कि छुपा के, गवर्नमेंट से छुपा के उन्होंने प्रॉपर्टी खरीदी, ऑफशोर कंपनीज हैं या शेल कंपनीज हैं, ताकि टैक्स से बचा जा सके।
The man regarded as the father of Pakistan's nuclear bomb, Doctor Abdul Qadeer Khan, has died aged 85 on which date? 10th of October 2021. Doctor Abdul Qadeer Khan जो कि father of Pakistan nuclear bomb हैं, 10 अक्टूबर 2021 को वफ़ात पा गए। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान पैदा हुए थे 1936 में, भोपाल में पैदा हुए थे जो कि इंडिया का शहर है, और 2021 में वफ़ात पा गए। उनकी उम्र पचासी साल थी। Digital economy report 2021 released by. 2021 की डिजिटल इकॉनमी रिपोर्ट किसने रिलीज़ की है? United Nations Conference on Trade and Development ने।
The Digital Economy Report 2021 takes a deep dive into the development and policy implications of cross-border flows of digital data.
How many Nobel Peace Prizes have been awarded in 1901 to 2021? 1901 से लेकर 2021 तक टोटल कितने नोबेल पीस प्राइजेस से नवाजा जा चुका है? उनकी तादाद है 102। 1901 से लेकर 2021 तक टोटल तादाद है नोबेल पीस प्राइजेस की 102, जिनमें से 25 ऑर्गेनाइजेशंस को इस अवार्ड से नवाजा गया है। दो अवार्ड ऐसे हैं जो कि तीन लोगों में डिवाइड किए गए हैं और 18 औरतों को नोबेल पीस प्राइज़ से नवाजा गया है और एक फ़र्द ऐसे हैं जिन्होंने नोबेल पीस प्राइज़ लेने से इनकार कर दिया, जिनका नाम है ली डक थो। नेक्स्ट है, recently the Nobel Peace Prize 2021 has been awarded to which of the following? 2021 में नोबेल पीस प्राइज़ से किन को नवाजा गया? करेक्ट ऑप्शन है both A and B, Maria Ressa and Dmitry Muratov. इन दोनों को नोबेल पीस प्राइज़ से नवाजा गया है 2021 में। नेक्स्ट है, when Russia held its first royal wedding since the 1917 Bolshevik Revolution? 1917 की बोल्शेविक रेवोल्यूशन के बाद रशिया की कब फर्स्ट रॉयल वेडिंग हुई? अक्टूबर फर्स्ट 2021। यकम अक्टूबर 2021 को बोल्शेविक रेवोल्यूशन के बाद फर्स्ट टाइम रॉयल वेडिंग हुई। और बोल्शेविक रेवोल्यूशन जो है ये 8 मार्च 1917 से लेके 16 जून 1923 तक रही।
Which country has passed the Foreign Interference or Countermeasures Bill? The correct answer is Singapore. Singapore has passed the Foreign Interference Bill. The act identifies people who could possibly present a threat to the country's political sovereignty if the person's activities are influenced by the foreign principles. The law is aimed at strengthening the government's ability to prevent or detect any foreign interference in domestic politics. The Minister of Home Affairs gets the right to investigate or remove social media accounts, internet websites and applications, and internet service.
Who is the official spokesperson for the Punjab government? Punjab government के ऑफिशियल स्पोक्सपर्सन कौन है? हसन खावर। हसन खावर जो कि newly appointed special assistant on information है, वो न्यू स्पोक्सपर्सन है पंजाब गवर्नमेंट के। इनसे पहले फयाजुल हसन चौहान साहब थे। Which country won the FIDE World Women's Team Chess title in Spain in 2021? Recently International Chess Federation 2021 जो कि स्पेन में हुआ वो किस कंट्री ने जीता? करेक्ट आंसर है रशिया।
रशिया ने जीता है FIDE World Women's Team Chess title जो कि स्पेन में हुआ। इसका मुकाबला हुआ इंडिया से। रशिया ने इंडिया को हराया टू ज़ीरो से। और सेमीफाइनल हुआ था रशिया का यूक्रेन के साथ, जबकि इंडिया ने हराया था जॉर्जिया को सेमीफाइनल में। इससे पहले 2017 में भी रशिया जो है चैंपियन रह चुका है। General elections were held in Qatar for the first time on. Qatar में पहली बार जनरल इलेक्शंस कब हुए? 2 अक्टूबर 2021 को। 2 अक्टूबर 2021 को जनरल इलेक्शंस हुए कतर में, जो कि पहले स्केड्यूल किए गए थे 2013 में, लेकिन किसी वजह से ये पोस्टपोन कर दिए गए 2016 तक। लेकिन 2016 में ये दोबारा पोस्टपोन हुए और 2021 में ये वाले जनरल इलेक्शंस फर्स्ट टाइम हुए हैं। World Teachers Day is observed every year on which date? Teachers Day हर साल किस डेट पे मनाया जाता है? पाँच अक्टूबर को। पाँच अक्टूबर को हर साल टीचर्स डे मनाया जाता है। ये डे सेलिब्रेट किया जाता है टीचर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, राइट्स, वैल्यूज़ को हाईलाइट करने के लिए, या फिर जो भी इश्यूज़ हों टीचिंग को लेके या फिर टीचर्स को लेके। This year's the theme of World Teachers Day is Teachers at the Heart of Education Recovery. इस साल का जो थीम है टीचर्स डे को लेके वो था Teachers at the Heart of the Education Recovery. On October 7, 2021, the ECB chairman was stepped down from his post named. सात अक्टूबर 2021 को ECB के चेयरमैन ने स्टेप डाउन किया है इस अपनी पोस्ट से। उनका क्या नाम है? उनका नाम है Ian Whatmore. The England and Wales Cricket Board ECB announced on October 7, 2021 that Chairman Ian Whatmore was stepping down with immediate effect following criticism of the decision to cancel a tour of Pakistan. Which country announced plans to send a probe to land on an asteroid between Mars and Jupiter? The correct answer is UAE. United Arab Emirates on Tuesday announced 5th October 2021 plans to send a probe to land on an asteroid between Mars and Jupiter to collect data on the origins of the universe. The UAE would join an elite club of the European Union, Japan, and the United States after a successful landing. The project targets a 2028 launch with a landing in 2033. It would remain behind on the asteroid and would transmit information on the composition of the asteroid back to Earth.
Which country unveils world first self-driving train recently? किस कंट्री ने रिसेंटली सेल्फ ड्राइविंग ट्रेन से इंट्रोड्यूस करवाया है? वो है Germany. German rail operator Deutsche Bahn and industrial group Siemens unveiled the world's first automated driverless train in the city of Hamburg, billing it as more punctual and energy efficient than traditional trains.
आज का टॉपिक यहाँ पे कंप्लीट हुआ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। Thank you.